मैडम, वजूद है इस पार्टी का जिसका आप नाम ले रहे हो, बताइए आप। चंडीगढ़ में उनको यही मालूम नहीं है कि हमने करना क्या है। रोज कुछ ना कुछ घमासान सुनने को मिल रहा है। मुद्दे उठाए हुए हैं कि बिजली पानी देंगे, फ्री देंगे, पानी फ्री देंगे, कहाँ से देंगे? लेकिन पाँच साल से मैडम ने कोई काम नहीं किया, कोई डेवलपमेंट नहीं की जो हमारी पिछली काउंसलर थी यहाँ पे। तो फिर ये तो हमें उठाने पड़ेंगे, हर चीज़ को उठाना। गार्बेज का सिस्टम देख लीजिए कितना ख़राब हुआ है। रेडी आती है तीसरी मंजिल तक, लोग आवाज़ मारते रहते हैं, वो चले जाते हैं। सौ रुपये हमने मिनिमम किया हुआ था, लेकिन अब ये दो सौ लगा दिया, पानी के बिल के साथ ही वो लग के आ रहा है। किसी का बिल भी ठीक नहीं है, उसको फिर बुज़ुर्गों को, लेडीज़ को भागना पड़ता है ठीक कराने के लिए।
मैं चौधरी और आप देख रहे हैं अर्थ प्रकाश टीवी। चंडीगढ़ में नगर निगम का चुनावी दौर शुरू हो चुका है। जैसे कि हर बार 26 वार्ड आया करते थे चुनाव नगर निगम के चुनाव में, लेकिन इस बार बढ़ाकर वार्डों की संख्या 35 कर दी गई है। इस वक्त हम मौजूद हैं वार्ड नंबर 11 में, जहां से आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार राजीव मोदगिल जी से। उनका क्या कुछ कहना है और वो किन किन मुद्दों को लेकर मैदान में उतरे हैं, आज इनसे बात करेंगे। अ, सर, पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक कि आपको कांग्रेस पार्टी की ओर से टिकट मिला है। अब आप ये बताइए कि आप किन किन मुद्दों को लेकर मैदान में खड़े हुए हैं इस बार?
Thank you interview लेने के लिए आपका। एक्चुअली मुद्दे तो बहुत हैं, मुद्दे तो इतने हैं कि कितने गिनवाऊँ मैं आपको। महंगाई का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी का मुद्दा सबसे बड़ा मुद्दा है। आप पेट्रोल के, डीजल के रेट देख लीजिए। और एक जो सबसे अलग निकल के जो चीज़ आई है, जो बात आई है कि 66 रैंकिंग पे हम सफाई में 66 रैंकिंग में पहुंच रहे हैं, और जब कांग्रेस का टाइम था तो हम पहले और दूसरे नंबर पे होते थे। तो मुद्दे बहुत हैं इनके। पानी के रेट इन्होंने बढ़ा दिए तीस परसेंट तक, बिजली को प्राइवेट कर दिया।
जैसे कि आपने अभी बताया कि 66 रैंक पर चंडीगढ़ है, तो आप किस प्रोसेस से चंडीगढ़ को फिर से नंबर वन पर लाने की अ, कोशिश करेंगे?
देखिए, डेडिकेशन की ज़रूरत है, मेहनत की ज़रूरत है। जैसे बंसल साहब ने हमें पहले बताया था कि हमने किस तरीके से काम करना है। कांग्रेस पार्टी के एक सिस्टम था कि हमने ऑफिसरों को, जो ऑफिसर्स होते हैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के, इनको साथ लेके गाड़ियों में लेके जो जो काउंसलर होता है अपने इलाके में घूमते थे, उन उनको लोगों से मिलते थे। रेजिडेंस वेलफेयर एसोसिएशन की मीटिंग मीटिंग्स होती थी, आम लोगों से मिलते थे जाके कि आप लोगों को आपके इलाके में क्या क्या प्रॉब्लम है, कहीं लाइट जल रही है, कहीं कूड़ा पड़ा है, कहीं पार्क गंदा है, ये चीज़ें देखते थे पहले, क्योंकि मैंने खुद देखा है।
जैसे आपने अभी बताया कि मुद्दे तो अनेक हैं, लेकिन अगर देखा जाए आप जीत जाते हैं, आप सत्ता में आ जाते हैं, सबसे पहले किन किन कार्यों को प्राथमिकताएं देंगे कि आपकी नज़र में ये कार्य तो सबसे पहले होने ही चाहिए?
देखिए, सबसे पहला जो हमारा मुद्दा रहेगा वो रहेगा सफाई का मुद्दा।
जगह जगह कूड़े के ढेर लगे पड़े हैं, पार्कों की हालात, मुद्दे सारे करने पड़ेंगे जी। प्रॉब्लम बहुत है, प्रॉब्लम एक नहीं है, प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है। आप पार्कों का हाल देख लीजिए, मेरे साथ चलिए कि bjp वालों ने क्या किया हुआ है। ये सबसे सुंदर सेक्टर होता था हमारा उन्नीस सेक्टर, लेकिन आज हमारे सेक्टर की हालत देख लीजिए कि किसी कहीं स्टैंड ही नहीं करते हैं हम लोग, जबकि हमारे आसपास के देख लीजिए, सताईस देख लीजिए, अट्ठाईस देख लीजिए, कितने सुंदर बने हुए हैं। सफाई व्यवस्था बड़ी सही तरीके से है, लेकिन पाँच साल से मैडम ने कोई काम नहीं किया, कोई डेवलपमेंट नहीं की, जो हमारी पिछली काउंसलर थी यहाँ पे। तो फिर ये तो हमें उठाने पड़ेंगे, हर चीज़ को उठाना। गार्बेज का सिस्टम देख लीजिए कितना ख़राब हुआ है। रेडी आती है तीसरी मंजिल तक, लोग आवाज़ मारते रहते हैं, वो चले जाते हैं। सौ रुपये हमने मिनिमम किया हुआ था, लेकिन अब ये दो सौ लगा दिया, पानी के बिल के साथ ही वो लग के आ रहा है। किसी का बिल भी ठीक नहीं है, उसको फिर बुजुर्गों को, लेडीज़ को भागना पड़ता है ठीक कराने के लिए। तो ये तो सारा ही जो सिस्टम है ना, सारा ठीक करना पड़ेगा।
लोगों का कहना है कि जब चुनावी दौर आता है तो हर पार्टी से उम्मीदवार घर घर आते हैं, अनेक वादे भी करते हैं, लेकिन जैसे ही वो सत्ता में आ जाते हैं उसके बाद फ़ोन तक रिसीव करना जरूरी नहीं समझते, तो उसके ऊपर आप क्या कहेंगे?
मैडम, मैं यहीं रहा हूँ, सारी ज़िंदगी हो गई, मेरा पीछे one zero eight three number घर का है। मैं सबके साथ मिल के रहता हूँ, सबको सबको साथ लेके चलता हूँ। मैं कहाँ जाऊँगा? अगर कोई बाहर का बंदा हो या जिसका दिल ही नहीं हो कि मैंने काम ही नहीं करना है, उसकी बात अलग है। लेकिन मैं यहाँ रेजिडेंस वेलफेयर पे का भी एसोसिएशन का भी प्रेसिडेंट हूँ और ये हमारा परिवार है सारा। मतलब ये मेरे से मेरे को परिवार के ये कोई मैं कोई बहुत बड़ा नेता नहीं हूँ या कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन नहीं हूँ, मैं तो एक वर्कर हूँ और मेरा दिल करता है कि मैं काम करूँ, ज़्यादा से ज़्यादा काम करूँ। जो भी पब्लिक से वादा करूँगा, मैं तो कहता हूँ कि चाहे लिखवा लो मेरे से, मैं वो वादा पूरा करूँगा।
अच्छा, आपकी विपक्षी पार्टी आप पार्टी का कहना है कि जो कांग्रेस और bjp वादे करती है उन पर खरा नहीं उतरती है, तो उसके ऊपर आप क्या कहेंगे?
मैडम, वजूद है इस पार्टी का जिसका आप नाम ले रहे हो, बताइए आप। चंडीगढ़ में उनको यही मालूम नहीं है कि हमने करना क्या है। रोज कुछ ना कुछ घमासान सुनने को मिल रहा है। मुद्दे उठाए हुए हैं कि बिजली पानी देंगे, फ्री देंगे, पानी फ्री देंगे, कहाँ से देंगे? आप एक बार बताइए कि चंडीगढ़ में जो इलेक्ट्रिसिटी है, जो बिजली एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर है, कारपोरेशन के अंडर तो है ही नहीं। पानी हम कैसे दे सकते हैं? तीसरी मंजिल तक तो पानी चढ़ता नहीं, पीने को तो लोगों को पानी मिलता नहीं। अब एक बार बताइए कि दिल्ली में जल बोर्ड बना हुआ है, चंडीगढ़ में जल बोर्ड तो है ही नहीं। तो कैसे लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, कैसे लोगों को झूठ बोल रहे हैं, इसकी सच्चाई लोगों को मालूम है। मैं आपको बता रहा हूँ, आप देख लीजिए, चौबीस तारीख आने दीजिए, सच्चाई लोगों को पता चल जाएगी और उनको भी पता चल जाएगी। जी।
अच्छा, मुख्यमंत्री चन्नी जी का कहना था कि अगर हमारी जो पार्टी है सत्ता में आती है तो वो केवल सौ रुपये का करा देंगे, तो उसके ऊपर आप क्या कहेंगे, क्योंकि वो अब तक तो लागू नहीं हुआ है।
देखिए, पंजाब का सिस्टम और चंडीगढ़ का अलग अलग सिस्टम है। हमने तो पहले ही बोला था कि जो ये पानी का तीस परसेंट रेट बढ़ा रहे हैं, जो हमारे मुद्दे हैं, हम उसको बढ़ने नहीं देंगे।
ठीक है? जो काउ सेस लगा हुआ है उसको 300 परसेंट से कम कराएंगे। जो गार्बेज का इनको दिक्कत चल रही है ये ये इसको बिल्कुल ठीक कराएंगे। हमारे अलग सिस्टम है, पंजाब का अलग सिस्टम है, उनको उन्होंने क्या सिस्टम है, कैसे सोच के कहा है उसके बारे में हमें मालूम नहीं है, लेकिन हमने चंडीगढ़ के जो मुद्दे हैं, हमारे मुद्दे बिल्कुल क्लियर लोगों के सामने हैं। जी।
अगर बात करें bjp पार्टी की तो कहीं ना कहीं किसान आंदोलन का उनकी छवि पर असर देखने को पड़ा है। और अगर बात करें आप पार्टी की, जो कि चंडीगढ़ में पहली बार नगर निगम के चुनाव में आई है, तो उसमें आप ऐसा क्या कुछ खास करेंगे जो जनता आपको वोट दे?
मैडम, हमने काम करना है। हमारे 35 के 35 कैंडिडेट जो कांग्रेस पार्टी ने खड़े किए हैं, बड़े डेडिकेटेड हैं, बड़ी मेहनती हैं और आधे से ज़्यादा तो पहली बार चुनाव लड़ रहे हैं। उनके अंदर काम करने का जुनून है कि हमने एक बार काम करके दिखाना है और हम साबित करेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे को bjp के बारे में तो आपने देख ही लिया कि सात साल में इन्होंने क्या किया है। अगर उन्होंने काम किया होता तो हम 66 रैंकिंग में नहीं आते, लेकिन हम पब्लिक से वादा करेंगे क्योंकि हमें आगे अपना भविष्य देखना है, हमने आगे अपना 2024 का इलेक्शन भी देखना है, ठीक है ना। अगर हम नहीं काम करेंगे तो फिर हमारा 2024 में क्या होगा और लोगों को जो वादे करेंगे उन वादों का क्या होगा।
कोई भी ऐसी तीन वायदे बताइए कि जो आप पूर्ण रूप से करेंगे ही करेंगे।
मैडम, एक तो हमारे जो पार्टी ने भी कहा है कि हमने रेट, पानी के रेट अगर हम सत्ता में उसमें कारपोरेशन में आते हैं तो नहीं बढ़ने देंगे। जो जो ये गार्बेज का जो इतना गंदा प्रोग्राम इन्होंने bjp वालों ने शुरू किया है उसको हम बिल्कुल ठीक लाएंगे, वो बिल्कुल गलत है, वो ठीक नहीं है। और सबसे जो मेन मुद्दा है जो आगे आएगा हमारे कि कैसे हमने अपने पार्कों को और कैसे हमने अपने इनके जो इतने जख्म इन्होंने दिए हैं उनको कैसे भरना है और पार्कों को सुंदर कैसे बनाना है, हम उनके ऊपर बात करेंगे, उनके ऊपर ही आगे जाके हमने काम करना है क्योंकि काम बहुत है। मैं आपको बता रहा हूँ, इन्होंने ऐसे ऐसे काम कर दिए हैं कि दो दो ढाई साल का तो पता भी नहीं चलेगा, इतने काम कुछ भी नहीं है। मैं आपको कह रहा हूँ कि एक बार मेरे मेरे साथ राउंड लगा लीजिए, एक बार राउंड लगा लीजिए, मैं आपको सच्चाई दिखा दूंगा कि क्या इन्होंने किया है क्या नहीं किया है।
अपने वोट वासियों को कोई संदेश देना चाहेंगे आप?
बिल्कुल, मैं उन, उनको हाथ जोड़कर यही संदेश देना चाहता हूँ कि, कि प्लीज़ अपना वोट खराब ना करें। पाँच साल सात साल आपने धक्के खा रहे हैं, पाँच साल में तो बहुत बुरा हाल हो चुका है। वोट की कीमत पहचानने की कोशिश करें, वोट की ताकत, वोट की पावर पहचानने की कोशिश करें और आम आदमी पार्टी को या bjp को देकर देखिए, आम आदमी पार्टी को तो कुएं में फेंकने के बराबर है, सीधी सी बात है। और bjp ने जो पिछले पाँच साल में काम किया है वो सबको मालूम है, ठीक है ना। तो अपनी वोट बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, एक बार फिर हमारे ऊपर विश्वास करें, कांग्रेस पार्टी के ऊपर विश्वास करें। हम जो वादे कर रहे हैं उनको पूरा करके ही दिखाएंगे। पाँच साल ज़्यादा नहीं होते, बहुत जल्दी गुजर जाते हैं, टाइम का पता भी नहीं चलता, लेकिन सारा काम करके दिखाएंगे, सड़कों पर उतर के दिखाएंगे, एक, एक बिल्कुल एक कहते हैं कि वर्कर की तरह। जी।
जैसे कि आपने सुना है, कांग्रेस पार्टी का कहना है कि वो बढ़ती महंगाई पर रोक लगाएगी और जो भी ये वादे करेंगे उसको पूर्ण रूप से निभाएगी। ऐसी ही कुछ अहम खबरों को जानने के लिए बने रहिए अर्थ प्रकाश टीवी पर। मैं अवनी चौधरी, अर्थ प्रकाश टीवी से।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अर्थ प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूलें।